नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो vastushastra के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अभी के वक्त में लगभग सभी लोग कोई ना कोई काम करके पैसे कमाते हैं और पैसे कमाने के बाद एक अच्छा घर, बंगला, गाड़ी, अच्छा भोजन, अच्छा कपड़ा, इन चीज़ों की जो उम्मीद होती है वो हर एक व्यक्ति अपने आने वाले वक्त से बहुत ज़्यादा करता है। लेकिन एक बात पर आप सभी को ध्यान देना चाहिए, vastushastra हर एक व्यक्ति के जीवन में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर vastushastra को आप मानते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। हम लोग जानने वाले हैं कि आपके बेडरूम में, यानी कि आपके कमरे में, जिस रूम में आप सोते हैं उस रूम में क्या-क्या नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए वो तो बाद की बात है, उस पर कभी और बात करेंगे। आज बात करते हैं कि क्या-क्या नहीं होना चाहिए। तो आपके बेडरूम में कभी भी कोई भी आक्रामक तस्वीर नहीं होनी चाहिए। कोई भी जानवर जो आक्रामक मुद्दा में हो उसका फोटो नहीं होना चाहिए। किसी भी देवी देवता की तस्वीर जो आक्रामक मुद्दे में हो, जो देवी देवता क्रोध में हो, गुस्से में हो, किसी का वध कर रहे हो, ऐसी तस्वीर आपके बेडरूम में नहीं होनी चाहिए। आपके बेडरूम में पूजा घर नहीं होना चाहिए, क्योंकि बेडरूम में अगर आप पूजा घर बनाते हैं तो यह आपके लिए अच्छा नहीं होगा। दूसरी बात, आपके बेडरूम में अगर पॉसिबल हो तो शीशा आप नहीं रखें, और अगर शीशा रखते हो तो शीशा आपके बेड पर में उसकी परछाई नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि दर्पण की परछाई अगर आपके बेड पर, आपके बिस्तर पर पड़ता है तो यह आपके लिए शुभ नहीं होगा। इन बातों पर आपको ध्यान देना है और अगर संभव हो तो अपने बेडरूम से आप इस मुद्दे को दोबारा सुनें। वीडियो बहुत आवश्यक है, सुनिएगा फिर से, मैं दोबारा से कह रहा, कोई भी आक्रामक जानवर या प्राणी, इसकी तस्वीर नहीं होनी चाहिए। देवी देवता जो क्रोध में हो, जो गुस्से में हो, उनकी तस्वीर नहीं होनी चाहिए। तीसरा, बेडरूम में पूजा घर नहीं होना चाहिए और पूजा का स्थान भी बेडरूम में नहीं होना चाहिए। और अंतिम, अगर संभव हो तो शीशा भी, दर्पण भी बेडरूम में आप नहीं रखें, और अगर मजबूरी हो रखना पड़े तो शीशा को आप बेड से घुमाकर रखें ताकि उसकी परछाई वो बेड के सामने में नहीं आए। तो उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपके माइंड में बहुत आसानी से आ चुकी होगी। अगर फिर भी कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, धन्यवाद।